नमश्कार मैं नीतू शाडोल लैक्षर ब्यूटी कलचर जी डबलू पीची जैपुर से हैं इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको skincare और skincare types के बारे में बताया था आज इस वीडियो में मैं आपको basic skincare steps के बारे में बताओंगे बेसिक स्किन केर के तीन मुख्य स्टैप होते हैं क्लिंजिंग, टोनिंग और मॉशराइजिंग क्लिंजिंग से हमारा तात परे है फेस को वाश करना हमारे स्किन रोजाना एन्वार्मेंट के पॉलूशन, डर्ट, धूल, धुआ, गंदी आदी के संपर्ग में रहती है इसे रोजाना साफ करना बहुत ही आवशक है क्रिंजिंग के लिए तोचा के अनुसार सही फॉर्मूला सेलेट करना चाहिए जैसे ओले स्किन है तो फॉर्म क्रिंजर या फिर जैल क्रिंजर यूज़ करना चाहिए जो excess oil को हटाएंगे और skin को dry भी नहीं होने देंगे Dry skin के लिए super mild lotion या creamy lotion अच्छा होता है अब हम toner के बारे में बात करेंगे पहले जो toner होते थे वो alcohol base होते थे जो oily skin से excess oil को dry करते थे इसके साथ में ही cleansing के बाद बचे हुई dirt को भी remove करते थे अजकर जो toner होते हैं वो thin liquid होते हैं इनमें nutrient होते हैं और ये skin को supplement देते हैं इसके साथ में ही ये किसी अन्य product को skin में absorb कराने में सहायक होते हैं Dry skin पर cleansing के बाद serum यूज़ करना चाहिए इनमें powerful ingredients होते हैं और इनके molecules काफे small होते हैं जो skin में जल्दी ही absorb हो जाते हैं और ये fine lines और wrinkles पर काम करते हैं अब हम moisturizer के बारे में बात करेंगे moisturizer का basic function जो है skin को soft करना और नमी देना है moisturizer की आउशकता हर तरह के skin को होती है Dry skin के लिए oil based moisturizer यूज़ करना चाहिए Cream और creamy lotion भी यूज़ किये जा सकते हैं अगर oily skin है तो gel based moisturizer select करना चाहिए ये skin में तुरंट absorb हो जाते हैं ये lightweight होते हैं, water based होते हैं Normal और combination skin के लिए हम lotion select करते हैं Skin care के वैसे तो ये 3 main step होते हैं लेकिन sunscreen से भी अपने skin को protect करना एक बहुत ही आउशकत step है क्योंकि sun rays से skin dry हो जाती है fine lines और wrinkles develop हो जाते हैं pigmentation भढ़ जाता है इसलिए कम से कम 30 SPF वाला sunscreen रोजाना जरूर एपलाई करना चाहिए इसके अलावा, week में एक बार skin को exfoliate करना चाहिए जिससे की dead skin remove हो जाती है, blood circulation improve होता है जिससे complexion better होता है acne और excess oily skin पर oil absorbent mask यूज कर सकते हैं ऐसे mask excess oil को absorb करते हैं और skin को clean करते हैं Thank you